नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका फार्मा रोक्स की यूटूब एजुकेस्टन चनल में आज की उड़ी लेक्चर में हम डीटेल में स्टेडी करेंगे दात उरुग के बारे में दात उरुग यानि कि ऐसे बीमर के जिसके अंदर बीना किसी सेक्षिल एक्टिविटी के भी सीमेन जे वो लीकेज होने लगता है जिसके अलग अलग नाम है जैसे कि हम उसको धात रुग भी कहते हैं दूसरा नाम देखे तो स्परमेटोरिया उसको कहा ज़ता है फिर उसको सी होता क्यों है, सिम्टोम्स होगे रहा क्या है और कैसे इलाज किया जा सकते है तो डिटेल में सिखते हैं आज के उडियो लेक्चर में और जानते हैं दातू रोक के बारे में तो ऐसे समझे कि आपको बहुत सारे बीमारियों के बारे में सिखना है तो आप मेडिसिन कूर्स क को जोईन करने के लिए आप हमें WhatsApp कर सकते हैं या फिर हमारी Mobile Application को आप डाउनलोड कर सकते हैं लिंक आपको description box में मिल जाएगी तो बात है topic पे और समझते हैं दातु रोख के बार में तो दातु रहे के ऐसे medical condition से कि जिसके अंदर पूरुसों के अंदर सीमेन जोई हो लिकेज होता है कि बीना किसे sexual activity किये भी सीमेन जोई लिक होता है और जिसको हम अलग अलग नाम से जानते जैसे कि दात रोख का जाता है medical terms में उसको spermatoria का जाता है simple language में समझे तो सीमेन लिकेज भी हम उसको समझ सकते है या फिर जरियन की बीमारी भी उसको का जाता है या फिर जिरियन या फिर दात रोख भी का जाता है तो यह होने के कुछ reason से वो हम समझते हैं तो यहाँ पर जो आप देख रहे हैं कि उसके कुछ लग लग reason के समझे कोई sexual activity नहीं हो रही तो उसके करन भी यह problem हो सकता है because body में क्या है कि semen production होता रहता है sperm production होता रहता है पर क्या होता कि जब यह sperm आपके सरीर में से बाहर निकल नहीं निकलते तो वो खुछ से अपने बाहर निकलने का रास्ता जो है वो निकलते है तो उसके करन भी एक problem होती है second absence है कोई भी sexual activity आपके life में नहीं हो रही तो भी यह problem हो सकता है फिर sexual content आप देखते रहते हैं और काफी ज़्यादा समय उसके पिछे आप spend करते हो मानो आप addictive हो गए है उस type के content देखने का तो भी आपको यह problem जो हो सकता है फिर weakness हो गई है आपके जो penalty issues के अंदर जो muscles होते है पैनिस के अंदर वहाँ पे weakness आ गई है कमजोरी आ गई है तो भी यह problem हो सकता है फिर जो prostate gland आती है वहाँ पे सुजन हो गई है वहाँ पे inflammation है stress है आपके life में या फिर आप excessive masturbation करते हैं तो भी यह problem हो सकता है तो जब treatment अच्छे से मिल जाते है किसे patient को तो 10 दिन से लेकर एक मैने के अंदर बे यह problem जो आसानी से ठीक हो जाता है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो prostate gland आती है हमारे bladder के पास तो वहाँ पे समझो कि सुजन आई है तो उसके करण भी semen leakage का problem हो सकता है उसके अलाबा आप देखो तो बहुत सारे stress है आपकी life के अंदर तो stressful life में भी यह problem जो आपको हो सकती है तो stress भी affect करते हैं आपको दाद रोक के लिए उसके symptoms देखते हैं तो जब भी आप urine पास करने जाते हैं तो भी urine के साथ semen जो लिकेज होता है उसके करन आप ऐसा भी देखते हैं कि urine जो वह वाइट कलर का आ रहा है या फिर काफी थीक urine आ रहा है या फिर ऐसा आपको लगता है कि जैसे urine में पास आ रहा है ऐसा आपको फील होता है फिर जब भी आप स्टूल पास करते हैं टॉयलेट में जाते हैं तो उस दौरान प्रेसर के कारण भी सीमेन जो लिकेज होने लगता है फिर आपको ठंड लगती है एस वेले रात को पसीना होता है आपको फिर दूसरी कुछ सिम्टम्स देखे तो mild weakness आ जाती है थोड़ी बह रोक के अंदर तो उसके complications क्या हो सकते कि अगर कोई ये problem को serious नहीं लेता और treatment नहीं करवाता अच्छे से तो कुछ complications हो सकते है आगे जाके तो 5 major complications से तो पहला problem हो सकता है कि sperm count low हो सकते है उसके गरन दूसरा जो है वो erectile dysfunction का problem हो सकता है premature ejaculation हो सकता है semen की जो viscocity होती है वो काम हो सकते है वीरिया जो है वो काफी पतला हो सकता है आपका और आपकी sexual health के उपर भी उसके करण असर होती है तो treatment के हम अलग-अलग options देख देख दे तो पहला option बनता है यहापे yoga या फिर meditation करेता है lifestyle modification करनी पड़ती है कि आप जिस तरह से lifestyle जी रह आप करते हैं तो सुरुवत करते हैं योगा से तो अलग-अलग आप योग कर सकते हैं जैसे कि प्राणायम आप कर सकते हैं फिर अनुलोम विलोम भी आप कर सकते हैं बहुत सरे videos internet पर available तो वह आप देखकर या फिर आप अच्छे से yoga assistant को consult कर सकते हैं फिर योग में दूसरे options आप डेख सकते हैं कंधार आसन का option बनता है उसके अलावा सर्वांग आसन का option बनता है यो आप यहाप देख़ रहे इमेजस के अंदर फिर तीसरे का आसन यहाप आप देख सकते हैं अच्छे से आपको meditation करना चाहिए, कि अगर आपको इस तरह से कोई खायाल आते है, या फिर problem हो रहा है, काफी ज़्यादा आपको disturbance हो रहा है, या फिर उसके करण आपको life में distract जैसा हो रहा है, तो meditation से भी आपको काफी ज़्यादा फाइदा हो सकता है अब बाद आती है lifestyle modification की तो कुछ lifestyle भी इसके उपर असर करती है, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते है कि पहले तो नींद के अटलिस्ट 8 गंदे की नींद जो है वो patient को लेनी चाहिए, पर वो नहीं ले पाता तो उसको अच्छे से नींद पूरी करनी चाहिए बिले कि at least start गंटे आप सोते है फिर आपको healthy diet लेना चाहिए proper मातरा में आपको पानी जो है वो पीना चाहिए फिर अगर आप समझे कि smoking करते हैं तो उसको बंद कर देना चाहिए फिर समझे कि आप सराब वगेरा भी पीते हैं तो उसको भी बंद कर देना चाहिए junk food वगेरा लेते हैं fast food वगेरा बहुत ज्यादा ले रहे हैं तो उसको काम कर देना चाहिए और अच्छे से healthy exercise करनी चाहिए healthy खाना खाना चाहिए आपका weight जो है अच्छे से आपको manage करके रखना चाहिए तो lifestyle modification से भी काफी फाइदा होता है फिर lifestyle change में एक और option आपको मिलता है कि आप जो है अच्छी किताबे बढ़ सकते हैं जो हमारे अलग-लग पवित्र ग्रंथ होते हैं holy books होती है वो आपको बढ़ना चाहिए तो उससे भी आपका जो mind है वो काफी अच्छा रहता है और इस तरह के problems जो हो बहुत कम होते हैं फिर 10-tex ford का यहाँ पर option रहता है अब दवा यूगी बात करते हैं तो patient जो यह वो 10-tex ford करके जो tablet आती है मल्या की वो ले सकता है कि दिन में एक tablet या फिर दिन में दो tablet आप उसको ले सकते हैं फिर कुर्स जिरियान करके या आप एक product देख सकते हैं आपके जो हमदर्द की product है कि यूनानी medications का एक option है तो उसके 4 या 6 इतने tablet जो आपको लेने चाहिए milk के साथ दिन में दो बार या फिर दिन में एक बार भी आप उसको ले सकते हैं फिर आगे एक और option हम देखे तो माजुन जिरियान खास करके एक product आती है तो यह जो है खास कर एक जैसे 54 प्रास होता है इस तरह से यह product आती है तो उसको क्या करना होता है आपको कि at least एक चमच जितना या फिर 10 ग्राम जितना आपको लेना होता है और उसको 250 ml जितने milk के अंदर जो ही वो अच्छे से mix करके उसको dissolve कर देना होता है और वो अच्छे से जब dissolve हो जाता है उसके अंदर गुल जाता है तो वो आपको दिन में बीना होता है कि जिससे आपको बहुत ज़्यादा benefits होते है धात रोक के अंदर फिर दूसरा option हम देखे क्वर्स जेरियान का यहाँ पर option है कि 4 से लेकर 6 tablet आप लेते है milk के साथ यूज़ करते है गोकसूरा का option रहता है हेमालिया का कि यह एक या दो tablet patient ले सकता है और दिन में दो बार भी आप उसको ले सकते है हेमालिया confido tablet भी आप ले सकते है तो उसका भी dose रहता है एक या दो tablet कि यहाप आप देख सकता है कि यह जो medication है वो nocturnal emissions मिलें कि जो अपना दोसका जो problem होता है फिर यहाप लिखा आप देख सकते है कि spermatoria का जो problem है या फिर premature ejaculation का problem है तो सभी problems को यह confido tablet जो वो ठीक करता है और उसके कोई sad effects भी नहीं होते है आपको तो काफी safe and effective medications अभीत होता है फिर चरक फार्मा का आप यहाप एक product देख सकते है एडिज हो अगर के तो यह जो है वो एक या दो के अपसल ली जाती है दिन में दो बार आप ले सकते हैं खाना खाने के बाद आप ले सकते हैं बाइदनात का भी यहाप एक product देख सकते हैं कि बाइदनात का मुसली पाक है और उसकी सुक्रमातरों का वटी भी आप देख सकते हैं तो वो भी patient ले सकते हैं कि अगर आप इस type के product जो है वो आपको suit हो रही है पतनजली के हम बात करते हैं तो पतनजली का भी एक मुसली पाक करके product available है और सीला जो तरह सायन वटी है तो जो मुसली पाक है वो जिससे हम 54 प्रास काते हैं ऐसे भी आप ले सकते हैं फिर milk के साथ उसको mix करके भी आप उसको ले सकते हैं और यह जो tablet साथी है वो दो tablet सुबर और दो tablet रात में जो आप ले सकते हैं milk के साथ जिसके आपको काफी ज़्यादा benefits होते हैं 10 या 15 drops लेने हैं एक cup जितने पानी में और वो पानी को थोड़ा सा गुन-गुना करना है और वो गुन-गना पानी के अंदर आपको ये drops डाल के जो है वो पीना होता है दिन में 2 या 3 बार जो है वो आप उसको ले सकते हैं जिससे भी आपको ये दात रोग में काफी आसरदार साबित हो सकता है फिर लबूब कबीर करके आप एक product देख सकते हैं तो ये भी एक यूनानी मेडिसिंस में काफी अच्छा option बनता है तो ये जो आपको 5 या 10 गरम जितना milk के अंदर mix करके लिए नहीं होता है कि एक गलास जितना milk लेते हैं और ये 5 या 10 गरम जितना ये लबूब कबीर पाग लेते हैं तो उसको mix करके अच्छे से पीना होता है फिर माजुन सूपारी पाग भी आप उसी तरह से same ले सकते कि जैसे आप लबूब का भी रियूस करते हैं फिर दूसरी कुछ options बताओ मैं आपको तो जो supplements के अंदर 40 से और M करके आप एक tablet आदी है जिसके अंदर L-Carnitin रहता है Coenzyme Q-Tense रहते है Zinc रहता है, Lycopin रहता है और extra xanthines उसके अदर present होता है तो यह tablet आपको एक लेनी होती है रात में सोने से पहले अच्छे से खाना खाने के बाद तो यह सभी अलग-अलग options रहते हैं जिससे आपका दात रोग ठीक हो जाता है फिर सुप्राडीन का भी option रहते हैं अगर आपको 40 सो रेम से फरक नहीं पढ़ रहा तो आप सुप्राडीन भी ले सकते हैं या फिर अज़र supplements के तोरवे भी आप उनको डेली खा सकते हैं तो यह अलग-अलग options हो गए धात रोग को ठीक करने के लिए हैं तो यह पर एक important बात यह है कि जब भी आपको यह problem होता है तो आप कोई भी एक choose कर सकते है कि चाहिए आप आयरुवेधिक medications ले रहे जैसे मैंने आपको हिमाल्या की medications बताई वो patient ले सकता है या फिर यूना नहीं ले सकते हैं या आप homeopathic में ले सकते हैं या फिर साथ में combination में आप ये supplements वगरा भी खा सकते हैं और धियान ये रखना है तो कि आपको lifestyle modification करना बहुत जरूरी होता है कि आप दवाई तो ले रहे पर साथ में आप lifestyle change नहीं कर रहे हैं तो वो दवाई की असर जेवे बहुत जल्द आपको नहीं होती हैं तो ये सभी options आपके लिए रहते हैं दात रोग को ठीक करने के लिए तो ऐसे ही detail में सिखना है बहुत सारी दवाईों के बारे में बीमारियों के बारे में तो आप medicine course को जोईन कर सकते हैं pharma rocks के अब उपर तो ये course को जोईन करने के लिए आप हमें mobile application हमारी download कर सकते हैं हमें whatsapp कर सकते हैं link आपको description box के अंदर मिल जाएगी so good luck and all the best